Welcome learners, आज हम इस वीडियो में देखेंगे law of diminishing marginal utility क्या होती है और उसके assumptions. So let's start. Law of diminishing marginal utility states that as we consume more and more units of a commodity, the utility derived from each successive units goes on diminishing. जैसे हम, जैसे अगर हमारे फादर घर आते हैं, हम उनको एक कप जूस देते हैं, ठीक है, वो एक ग्लास जूस पी लेते हैं, उसके बाद हम फिर उनको एक ग्लास जूस देते हैं, फिर वो दूसरा पी लेते हैं, फिर तीसरा देते हैं, तीसरा पी लेते हैं, फिर चौथा देंगे तो फिर वो नहीं पियेंगे। क्यों, क्यों नहीं पियेंगे? क्योंकि उनका जो सेटिस्फैक्शन लेवल है वो ख़त्म हो गया, अब उनको सेटिस्फैक्शन नहीं चाहिए। उनको एक ग्लास जूस से जितना सेटिस्फैक्शन मिला उससे दूस-, उतना ही दूसरे वाले से नहीं मिलेगा, उससे कम मिलेगा, तीसरे वाले से और कम मिलेगा, चौथे वाले तक आते आते मालूम होगा कि उनको अब खाने का मन नहीं है, वो अब नहीं लेंगे, ठीक है, वो नेगेटिव होने लगेगा। जैसे हमने एक आइसक्रीम खाई, हमें जो सेटिस्फैक्शन मिला फर्स्ट आइसक्रीम से, उतना same satisfaction second ice cream से नहीं मिलेगा, उससे कम मिलेगा, क्योंकि हमारा जो इच्छा था वो थोड़ा पहले से पूरा हो चुका, तो इस वजह से सेकंड वाले आइसक्रीम से कम सेटिस्फैक्शन मिलेगी। फिर जब हम थर्ड कंज्यूम करेंगे तो उससे और कम मिलेगी, फोर्थ करेंगे तो और कम मिलेगी, फिफ्थ में मन ना करे हमारा शायद, बट फिर भी अगर हम करें कोशिश तो उसको खा ले, कंज्यूम कर ले, बट उससे सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगी। धीरे धीरे हमारी सेटिस्फैक्शन निगेटिव होती चली जाएगी, हमारी जो marginal utility है वो क्या होगी, निगेटिव होती चली जाएगी। सो, इसी तरह से law of diminishing marginal utility यही बताता है कि हम जैसे जैसे कमोडिटी को ज़्यादा कंज्यूम करेंगे वैसे वैसे जो marginal utility है हमारी वो क्या होगी, डिक्रीज़ होते जाएगी। अगर आपने मेरे वीडियो नहीं देखा है कि marginal utility क्या होती है तो आपको लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो नाउ अब क्या देखना है कि marginal utility और total utility के डिमिनिशिंग होने से यानी डिक्रीज होने के assumptions क्या-क्या हैं। So let's start. Cardinal measurement of utility. सबसे पहला असम्पशन है कार्डिनल मेजरमेंट ऑफ utility, यानी utility का न्यूमेरिकल मेजरमेंट होगा, नंबर्स में utility को शो करेंगे यूटिल्स के फॉर्म में। utility की यूनिट होती है utils, U T I L S. So utils के फॉर्म में हम मेजरमेंट करेंगे utility को, तो इस तरह से न्यूमेरिकल फॉर्म्स में बताएंगे कि जैसे टू यूटिल्स ऑफ, uh, utility या marginal utility हुई, three utils of marginal utility हुई, इस तरह से ये कार्डिनल मेजरमेंट में होता है, यानी नंबर्स में होता है।
Next one is consumption of reasonable quantity. जो क्वांटिटी है वो रीजनेबल होनी चाहिए, ये नहीं कि एक चम्मच जूस का पी रहे हैं, रीजनेबल होना चाहिए कि हाँ एक ग्लास है जूस की, ये नहीं कि एक स्पून आइसक्रीम खा रहे हैं, एक स्पून नहीं एक कप होनी चाहिए या एक पूरी की पूरी एक कोन होनी चाहिए आइसक्रीम की। तो इस तरह से जो क्वांटिटी है कंजम्पशन की वो क्या होनी चाहिए, रीजनेबल। और रीजनेबल होने के साथ साथ जो कंजम्पशन है वो, अ, कंटिन्यूअस भी होना चाहिए, यानी कि ए, जैसे अभी खाए हैं तो उसको फिनिश करने के बाद तुरंत दूसरा यूनिट हमें मिले, तभी हमारी सेटिस्फैक्शन कमेगी। ऐसा नहीं कि हम अभी एक आइसक्रीम खा ले और फिर एक घंटे बाद आइसक्रीम खाएँ तो हमारा सेटिस्फैक्शन नहीं कमेगा। मे बी एक घंटे बाद हम, हमें फर्स्ट आइसक्रीम उतनी ही सेटिस्फैक्शन दिए जितनी कि सेकंड दे रही है, दोनों की सेटिस्फैक्शन इक्वल हो जाएगी अगर हम उसको एक घंटे पे या दो घंटे पे कंज्यूम करेंगे। सो कंजम्पशन जो होना चाहिए वो कंटिन्यूअस होना चाहिए, एक खत्म हुआ तो तुरंत दूसरा ऑफर किया गया, फिर दूसरा खत्म हुआ तो तुरंत तीसरा ऑफर किया गया, इस तरह से। नो चेंज इन क्वांटिटी, और कंटिन्यूअस के साथ साथ क्वांटिटी में भी कोई चेंज नहीं होनी चाहिए। अगर पहला फर्स्ट टाइम में अगर हमने एक कोन आइसक्रीम की खाई थी, सो सेकेंड टाइम में भी हम सेम कोन लेंगे, ओके, क्वांटिटी में चेंज नहीं होना चाहिए। रेशनल कंज्यूमर, रेशनल कंज्यूमर वो होता है जो हमेशा वैसे गुड्स का सिलेक्शन करे जिससे उसको हाईएस्ट सेटिस्फैक्शन मिले। मीन्स उसके पास इनकम जो है वो लिमिटेड है, अब उस लिमिटेड इनकम से वो ऐसे गुड्स का सिलेक्शन करे जिससे कि उसकी सेटिस्फैक्शन जो लेवल है वो हाईएस्ट हो। इंडिपेंडेंट utility, utility जो होती है वो इंडिपेंडेंट होती है, जैसे एक पर्सन की जो utility है वो ज़रूरी नहीं कि दूसरे की भी सेम हो। सो पर्सन वाइज पर्सन ये डिफर करती है, ये इंडिपेंडेंट होती है, एक की जो है वो दूसरे की भी सेम हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, या एक कमोडिटी की जो utility है वही दूसरे कमोडिटी की भी utility हो वो ज़रूरी नहीं है। मे बी एक पर्सन को पिज़्ज़ा बहुत पसंद हो, मे बी एक को पिज़्ज़ा नहीं पसंद हो, तो एक जिसको पसंद है उसके लिए तो utility ज़्यादा होगी, उसको तो सेटिस्फैक्शन ज़्यादा मिलेगा, बट जिसको नहीं पसंद है उसको क्या होगा, उसका सेटिस्फैक्शन कम मिलेगा। तो इस वजह से जो सेटिस्फैक्शन यूनिट होता है कमोडिटी का वो सेम होना चाहिए, तब जा कर के उसकी utility इंडिपेंडेंट कहलाएगी, ठीक है। Next is MU of money remains constant, marginal utility of money remains constant. Means जो भी मनी इन्वेस्ट हो रहा है उस कमोडिटी पे वो कांस्टेंट होना चाहिए। यानी अगर आइसक्रीम फिफ्टीन रुपीज़ की है तो वो फिफ्टीन रुपीज़ की ही रहे, अगर आइसक्रीम हंड्रेड रुपीज़ की है तो वो हंड्रेड रुपीज़ की ही रहनी चाहिए हर बार। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कभी फिफ्टीन खा रहे हैं तो कभी हंड्रेड खा रहे हैं। क्यों? क्योंकि महँगी वाली आइसक्रीम की तो सेटिस्फैक्शन लेवल ज़्यादा होगी, सस्ती वाली हर किसी को नहीं पसंद आएगी। तो इस तरह से MU ऑफ मनी जो है वो हमेशा कांस्टेंट होना चाहिए। Next assumption is fixed income of consumer. Consumer की जो इनकम है वो भी फिक्स्ड होनी चाहिए, क्योंकि मान लो अगर कंज्यूमर की इनकम बढ़ गई तो क्या वो 15 वाली आइसक्रीम खाएगा? नहीं खाएगा, वो फिर और महंगी वाली आइसक्रीम खाएगा। तो इस वजह से उसका सेटिस्फैक्शन लेवल 15 में उतना नहीं रहेगा जितना पहले था, अगर उसकी इनकम बढ़ गई तो। इसी तरह से जो इनकम होनी चाहिए कंज्यूमर की वो फिक्स्ड होनी चाहिए, ना बढ़नी चाहिए ना घटनी चाहिए। Last one is fixed price of the commodity. Commodity की भी प्राइस फिक्स्ड होनी चाहिए। अगर प्राइस में चेंजेस आएंगे तो लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन में चेंजेस आएंगे। अगर कोई चीज़ महंगी हो जाती है तो सेटिस्फैक्शन लेवल और बढ़ जाता है, और अगर कोई सस्ती हो जाती है तो उसका सेटिस्फैक्शन लेवल घट जाता है। इस वजह से जो प्राइस है कमोडिटी की, जो भी कमोडिटी कंज्यूम हो रही हो, चाहे वो पिज़्ज़ा हो रहा हो, जूस हो रहा हो, चॉकलेट्स हो रहे हैं, डोनट्स हो रहे हो, कुछ भी कंज्यूम हो रहा हो, उसकी जो क्वांटिटी है वो क्या होनी चाहिए, फिक्स्ड होनी चाहिए, कांस्टेंट होनी चाहिए। तो इस तरह से DMU के diminishing marginal utility के कुछ assumptions होते हैं जिनका होना ज़रूरी है। अदरवाइज़ अगर ये सारे पॉइंट्स, अगर ये सारे पॉइंट्स पूरे नहीं हो रहे हैं तो diminishing marginal utility अप्लाई नहीं होगा, marginal utility डिक्रीज नहीं करेगी, वो बट बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है। इस वजह से इन assumptions का होना ज़रूरी है। So this is all for today. If you like my video, please like, share and subscribe to my channel. Thank you.